नमस्कार, ATN LIVE में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आपको बता दें कि ATN LIVE आज पहुंचा है हथुआ राज पैलेस में। मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं, ये शायद पहली बार हम आपको दिखा पा रहे हैं कि आ, नाम तो सभी लोग करते हैं, चर्चा तो बराबर होती है कि हथुआ राज आ, बहुत बड़ा राज्य है और महाराज से बहुत लोग नहीं मिले, यहाँ के लोगों से नहीं मिले। यहाँ के जो हथुआ पैलेस का जो कैसा है पैलेस, ये एक छोटा सा हिस्सा है उस पैलेस का जो हम आपको दिखाना चाहते हैं। हम इस पैलेस को इतनी अच्छी खूबसूरत, हम लोग हमेशा टीवी चैनलों में या फिर फिल्मों में देखा करते थे कि राजे महाराजे उनकी शान शौकत कैसी होती थी, वो हम एक छोटा सा नज़ारा इस कॉरिडोर को दिखाना चाहते हैं कि देखिए किस तरह से हथुआ पैलेस का जो महल है आज के समय में, आज के डेट में वो कैसा है। आप बड़ी बड़ी यहाँ पे देख सकते हैं कि बड़े बड़े एन शीशा लगे हुए हैं। फिर ये इधर इस साइड में आपको देखिए कि हनुमान जी की मूर्ति है और ये सब बताया गया है कि ये बहुत एंटिक है, लगभग 200 साल पुरानी, ये सब बाहर से मंगाई हुई। और ये पूरा राज परिवार का आप देख सकते हैं कि पूरा राज परिवार तस्वीरों में यहाँ दिखाई दे रहा है। आ, हम बात करेंगे इस पूरी तस्वीरों पे भी कि आखिर ये कौन है, आ, कौन से लोग हैं, लेकिन इसके साथ देखिए कि किस तरह से ये पूरा कॉरिडोर, ये पूरी बालकनी आप देख सकते हैं कि किस तरह से साजो सामान यहाँ पे आ, दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ हमारे सामने एक तस्वीर दिखाई दे रही है, आ, महाराज हैं, महारानी हैं। आ, ये पहली बार ATN LIVE यहाँ तक पहुंचा है और पूरे हथुआ पैलेस को, हथुआ पैलेस के एक हिस्से को हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ये पहली बार हम हथुआ पैलेस में पहुंचे हुए हैं और यहाँ की खूबसूरती, यहाँ की बनावट, यहाँ की बेशकीमती जो फर्नीचर्स हैं, जो वो सब आपके सामने है। आप ये खूबसूरती का एक नज़ारा है। ये सौभाग्य से आज हमें यहाँ तक आने का मौका मिला है और वो हम चाहते हैं कि ATN LIVE के जितने दर्शक हैं वो इसको देखें। आपको बता दें कि सामने हथुआ राज के जो महाराज हैं वो बैठे हुए हैं, हम उन्हीं से बातचीत करेंगे कि हथुआ राज की बहुत चर्चा होती है और लेकिन बहुत से लोग सर ये नहीं आ, कभी हथुआ परिवार से आम आदमी नहीं मिल पाता है। आ, हर आदमी चाहता है कि हम, हम अपने राजा को हम अपने महाराजा को देखें। आ, लेकिन वो आम आदमी नहीं मिल पाता है। आज हमारे माध्यम से ATN LIVE के माध्यम से आ, हम चाहते हैं कि आज आम आदमी भी देखे कि हमारे हथुआ के जो महाराजा हैं जो उत्तराधिकारी हैं वो कैसे हैं क्या और ये खास करके ये दशहरा का मौका है। सर क्या कहना चाहेंगे आज इस दशहरा के मौके पर?
आ, पहला बात ये है कि जो भी आते हैं पैलेस में हम सबसे मिलते हैं, चाहे वो कोई भी हो। I make it a point कि हम सबसे भेंट करें। और हर दशहरा में पूरे परिवार हम लोग यहाँ रहते हैं। और पहले ज़माना में तो दशहरा चक्कर निकलता था जिस पर महाराजा बैठ के चलते थे, लेकिन अब वो हम नहीं करते हैं, उनका प्रतिमा रखा रहता है और दशहरा चक्कर अभी भी निकलता है।
ये सर कहाँ होता है ये दशहरा चक्कर?
ये पैलेस से शुरू होता है, गोपाल मंदिर जाता है, गोपाल मंदिर से पुरानी किला होते हुए एचआरपी कॉम्प्लेक्स शीश महल होते हुए वापस पैलेस आ जाता है।
ये कब निकलता है सर?
वो विजयादशमी के दिन चार बजे शाम को।
सर एक चीज और चूंकि हथुआ राज की बात हो रही है और ये सौभाग्य है हम सबका कि जो माता रानी थावे भवानी है वो आप ही के दरबार में है, आप ही के राज्य में है। लेकिन जो थावे का हालांकि इधर कुछ विकास हुआ है, जो थावे को जो पहचान मिलनी चाहिए थी उस तरह से नहीं बन पाई है। इसके लिए जिला प्रशासन की कमी है क्या? मन आखिर उसको क्यों नहीं कर पाया गया?
पहला बात है कि थावे भवानी हमारे दरबार में नहीं है, हम लोग उनके दरबार में हैं।
जी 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 जी
दूसरा बात है कि 2001 में हमने गवर्नर ऑफ बिहार को थावे के डेवलपमेंट के लिए 50 एकड़ ज़मीन हमने रजिस्ट्री किया और हाईकोर्ट का आदेश है कि थावे भवानी हमारी पर्सनल ड्यूटी है, तो जो कुछ वहाँ होगा वो हम लोग के अनुमति से होगा।
जी जी
तो हम और डीएम साहब उस ज़माने के हम लोग बैठ के एक मास्टर प्लान बनाए जिसमें कि कहाँ पर बस रुकेगा, कहाँ पर मार्केट रहेगा, आने जाने का चौले चौले रास्ते रहेंगे। बहुत से लोग आते हैं जो तुरंत दर्शन करके जाना चाहते हैं, जिनको आप लोग वीआईपी कहते हैं, उनके लिए एक अलग से रास्ता किए थे कि आम पब्लिक को दिक्कत नहीं हो।
दिक्कत ना हो। जी
एक बहुत बड़ा पोखरा है, उसको बना के एक तरफ लेडीज़ के लिए, एक तरफ जेंट्स के लिए शौचालय, नहाने का, कपड़ा बदलने का सब डिज़ाइन बना हुआ है, लेकिन आज तक कुछ हुआ नहीं।
तो सर आखिर कहाँ कमी रह जाती है जो आ, हमारे राजनेता हैं, जो जो सरकार है, आपने इतना सब कुछ किया, आ, कुछ चीज़ें दिखाई दे रही हैं वहाँ पे, ऐसा नहीं है कि सब कुछ नहीं है, आ, कुछ चीज़ें हैं वहाँ पे, व्यवस्था बनी है, लेकिन आ, जो जैसे वैष्णो देवी आ, या और भी बहुत सारे मंदिर हैं, वहाँ एक व्यवस्था दिखाई देती है, वो चीज़ थावे में कमी दिखाई देती है, वो चीज़ नहीं हो पाता है। इसके लिए कभी सर आपने जब इतना सब कुछ दिया है वहाँ पे और फिर क्यों नहीं वहाँ पे विकास हो पाता है, तो इसके लिए आपने कभी प्रयास किया सर?
जी, हमने एक कमेटी बनाया जिसमें एसडीओ साहब थे, अच्छे बुजुर्ग लोग थे, हर कौम के लोग को हमने रखा कि वो लोग बैठे हैं, कमेटी का कॉल होता है, कोई आता नहीं। अब हमें कमेटी बदलना होगा। चाहे हम चाहते हैं कि सबसे मिलजुल के काम हो, हम किसी को वहाँ से उजाड़ना नहीं चाहते हैं।
जी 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 जी।
जो भी दुकान है उस सबको बढ़िया से बना के, तरीके से बना के उन लोग को वहाँ बसाना।
उनको अगर पक्के की दुकान दे दिए जाए, हमें लगता है कि वो आ, सभी लेने के लिए भी तैयार होंगे। जो आज चूंकि थावे एक ऐसा मंदिर है, हमें लगता है कि बहुत दूर दूर से लोग थावे भवानी का दर्शन करने के लिए आते हैं, तो एक पहचान बदल जाती है। बहुत कुछ सोच के वहाँ आते हैं, लेकिन वहाँ जो चीज़ मिलना चाहिए था उन्हें वो नहीं मिलता है, तो थोड़ा सा उनके भीतर मायूसी होती है। चूँकि बिहार पिछड़ा जिला है और अगर यहाँ विकास हुआ रहता तो शायद वो थावे भवानी में दिखाई देता, थावे मंदिर में दिखाई देता।
अब विकास हो रहा है और हम शिलान्यास भी करवा दिए हैं दुकान बनने का। अब जैसे जैसे बनेगा लोग को उसमें बसाएंगे, जिसमें कि रोड वाइड हो जाए। वहाँ एक मेरा पुराना पैलेस था, उसको भी बढ़िया से बना के सस्ते दाम में फुल्ली एयर कंडीशन श्रद्धालुओं को खाने के लिए एकादशी के टाइम में फलहार, भोजन, ये सब का इंतजाम किया हुआ है।
आ, सर एक जी जी
जो हमारे तरफ से हो, जो हमारे तरफ से हो सकता है।
सर एक अंतिम सवाल आ, हमारा ये होगा कि आ, जिस तरह से आप तो यहाँ के महाराज हैं, लेकिन जिस तरह से आज की आ, मुझे ये नहीं शायद नहीं पूछना चाहिए, पॉलिटिकल सवाल है कि जिस तरह से आज की राजनीति सामने दिखाई दे रही है, जिस तरह की सरकारें सामने आ रही हैं, क्या ऐसा नहीं लगता कि जो विरासत राजनीति की हमें मिली थी, भारत को मिली थी, उसमें गिरावट हो रही है?
पहला बात कि भगवान जो हैं वो राजनीति से बहुत ऊपर है।
दूसरी बात की गिरावट समझने को है, लेकिन जब से देश आज़ाद हुआ है और आज तक अगर आप in detail in depth study कीजिएगा तो जो पहले कुछ नहीं था वो आज काफ़ी आगे हुआ है। हाँ, एक चीज़ आप ज़रूर कह सकते हैं कि पेस ऑफ वर्क, जो काम होना चाहिए था जिस तेज़ी से गति से, वो नहीं हो पा रहा है। तो बिहार तो बहुत बड़ा प्रांत है, एक छोटा सा घर भी हम लोग करना चाहते हैं कुछ तो उसमें टाइम लगता है।
लेकिन सर, जिस तरह से आज भ्रष्टाचार इस देश की एक सबसे बड़ी समस्या है भ्रष्टाचार, और इस भ्रष्टाचार के लेकर के देश के बड़े बड़े कई बड़े बड़े, मैं नाम किसी का नहीं लेना चाहता यहाँ पे, वो आज जेल की सलाखों के पीछे हैं। इसका एक मैसेज जाता है देश के बाहरी विश्व में, एक मैसेज आता है कि वहाँ के मंत्री, वहाँ के इस तरह के लोग जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, इसका ये तो कहीं ना कहीं छवि, देश की छवि बिगड़ती है सर इस तरह के लोगों से।
ऐसा है कि जो बहुत चर्चित लोग हैं आप उनका बात कर रहे हैं, और भी लोग हैं जो गलत काम किए हैं वो जेल में हैं, तो लोग उनको जानता नहीं है तो उसका कोई नाम नहीं लेता है। और जब तक कोई चीज़ कोर्ट ऑफ लॉ से नहीं प्रूव होता है तब तक वी कैन नॉट, हम कोई नहीं होते हैं चाहे आपकी हम लोग कंफर्म करें कि वो गलत काम किए हों। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी है वो दिन भर में 200 फाइल 100 फाइल डिस्पोज करता है। वो पॉसिबल नहीं है किसी को कि 200 फाइल अगर आप डिस्पोज कीजिएगा तो फाइल के अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है वो नहीं, नहीं देख, it's practically not possible.
वो सारा चीज़ नहीं देख पाते हैं। ji जी जी जी,
और हर चीज़ देखिएगा तो प्रगति जो आप कह रहे हैं और ना ना और कम हो जाएगा।
तब वो आपको समझ में भी आएगा। जी
क्या एक फाइल देखने में आपको minimum one and half hours लगेगा, समझने में लगेगा। कुछ आप पढ़े उसमें आप पाए कि ये कंफ्यूजिंग है तो आप अपने ऑफिसर्स को बुलाइएगा, उनसे बात कीजिएगा, तो वो तो जैसा। और डेवलपमेंट जो डेवलपमेंट कंट्री होता है उसमें बहुत सारी चीज़ को आंख बंद किया जाता है, जल्दी काम कर। जब एक बार कंट्री डेवलप हो जाएगा फुल्ली तो ये चीज़ नज़र नहीं आएगा।
सर, दशहरा का मौका है, आज सप्तमी दिन है और आज माँ का पट भी खुला हुआ है। हम चाहेंगे कि यहाँ आपके हथुआ, गोपालगंज और सिवान के लोगों को क्या कहना चाहेंगे सर, क्या संदेश देंगे?
हम तो दशहरा के, अब हम भोजपुरी में बोले,
जी जी सर, जी सर, जी, ये सौभाग्य।
हम हम दशहरा के सबके प्रणाम कहतानी, ये उम्र में हमरा से छोट लोग बा सबके आशीर्वाद कहतानी। और हम ये कहे कि अपने लोग एक चीज़ ध्यान रखल जाए कि हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा देश बा और ओकरा खातिर अपने लोग सब कुछ करल जाए। आई करे खातिर हम भगवान भगवती के प्रार्थना करतानी कि अपने लोग के ई काम करे खातिर बुद्धि हो, सद्बुद्धि हो और खूब ई देश आगे बढ़े, वर्ल्ड में नंबर वन हो जाए।
चलिए, आपने देखा कि अभी हम हथुआ की जो महाराजा हैं, हम उनसे बातचीत कर रहे थे और कितनी शालीनता के साथ उन्होंने हमारी बातों को बिल्कुल सही अंदाज में जवाब दिया और अंत में उन्होंने सबके लिए, और सबसे बड़ी बात है कि हथुआ के महाराजा हैं और जिस तरह से उन्होंने कहा कि नहीं मैं भोजपुरी में ही बोलूँगा, जो संदेश देना था, जो शुभकामनाएं देनी थी यहाँ के लोगों को, यहाँ की प्रजा को, और उन्होंने भोजपुरी में जिस आत्मीयता के साथ अपनी बात को, अपने संदेश को, अपनी शुभकामनाओं को और माता रानी के हाजिर नाजिर जानते हुए आपके सामने कहा, ये बहुत बड़ी बात है। और चूंकि ये पहला इंटरव्यू था हमारा और हम कोई बहुत ज़्यादा सवाल उनसे नहीं कर सकते हैं। आज पूजा का माहौल है, माता रानी का पट आज खुला हुआ है, महाराज भी पूजा करने जाने वाले हैं और उसी के लिए हम लोग यहाँ तक पहुँचे हुए हैं। यहाँ से कोई मंदिर है वहाँ जाएंगे, उसके बाद हम भी चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे घोड़ा घाट यहाँ से कोई 10-12 किलोमीटर दूर कोई मंदिर है इस हथुआ स्टेट से, हथुआ पैलेस से, तो वहाँ हम चलेंगे और देखिए देखें हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे कि महाराज कैसे देवी का पूजा अर्चना करते हैं। और आपको आज ही बताने बता रहे हैं कि कल जब महाअष्टमी की पूजा होगी माँ भवानी के दरबार में, माँ थावे वाली के दरबार में, और वहाँ भी महाराज जाएंगे तो ATN LIVE भी उनके साथ होगा। और ये सौभाग्य होगा ATN LIVE का कि पहली बार महाराज के साथ हम वहाँ मौजूद होंगे और वहाँ की एक एक गतिविधि को आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने पहले ही कहा था कि आज पहली बार ATN LIVE हथुआ पैलेस पहुंचा हुआ है, महाराज के जो पैलेस है वहां पे पहुंचा हुआ है और वहां की एक हिस्से को, छोटे से हिस्से को हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ये एक बड़ा कमरा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कैसे राजे महाराजे जो रहते हैं उनकी शान शौकत होती है, वो आपको दिखाई देगा। यहाँ की एक एक कुर्सी, ये चारों तरफ कुर्सियाँ लगी हुई हैं। ये एक तोप है जो ये गवाही दे रहा है कि कैसे राजे महाराजों के जो आजकल के जो डाइनिंग हॉल आपको दिखाई देंगे वो दूसरे तरह के होंगे, लेकिन जो राजे महाराजे होते थे उनकी वो आज भी शानो शौकत रहने रहन, रहने का तरीका वही है। आ, हम इस पे बातचीत करेंगे। यहाँ के जो देख रेख करने वाले सर, यहाँ आइए ना। आ, आ, सर ये क्या है?
ये, ये, ये महाराजा का एक ड्राइंग हॉल है।
ये महाराज का जी
इसमें जो भी गेस्ट आते हैं, महाराजा यहाँ बैठते हैं, उन्हीं के साथ बैठ करके अपना वार्तालाप, कुछ मीटिंग वगैरह करने के लिए।
जी
इसमें बहुत पहले से भी देखिए कि वहाँ पर रिकॉर्डर है, वो उस ज़माना का है, बहुत राजतंत्र के जब ज़माना का है, वो सब अभी चालू हालत में है।
जी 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 जी
तो वहाँ बैठते हैं तो उस समय का जो भी कैसेट वगैरह है लगा करके सुनते भी हैं।
जी सुनते हैं।
तो ऐसे जो भी अधिकारी आते हैं या नेता लोग आते हैं, यहाँ पर बैठते हैं, उन्हीं के बैठने के लिए एक छोटा सा ये जगह ये है, पैलेस का एक डाइनिंग हॉल है।
जी
इसके बाद इसमें बहुत रूम है, 460 रूमें हैं, जिसमें कुछ में हम लोग स्कूल यहाँ पर महाराजा खुलवा दिए हैं, और जिसमें हॉस्टल चलता है, बाकी में ही रहते हैं।
जी जी
इनके और भी सब रूम का अलग अलग पोर्शन अलग अलग नाम से है।
जी।
बहुत पहले यहाँ पर हम लोग के देश के राष्ट्रपति जो राजेंद्र बाबू थे, इसी के पीछे वो अपना उनका निवास था। उनके चाचा यहाँ दीवान थे, तो यहीं से वो पढ़े लिखे हैं, जिनके नाम पर
सर ये दो तस्वीर यहाँ पे दीवार पे बड़ी बड़ी तस्वीरें हैं।
जी। ये जो सामने वाला तस्वीर है, ये महारानी साहब, महारानी पूनम शाही का है, और इन्हीं के बहू जो रानी विदिशा शाही का वो है।
जी
और उस सामने वाला तस्वीर है जो महाराज कुमार कौस्तुभ मणि प्रताप शाही, और एक तस्वीर उनकी पत्नी जो रानी विदिशा शाही का है।
जी जी। तो ये अभी जो महाराज हैं उनके ये पुत्र हैं और पुत्र वधू हैं।
पुत्र है, उनके पुत्र हैं जी, पुत्र वधु हैं। और उस सामने इनकी लेट राजमाता हैं, राजमाता इनकी माँ, जो जिनका देहांत हो गया है 4 साल पहले।
पीछे पीछे। जी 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 जी। चलिए, आपने देखा कि ये महाराज का ये मीटिंग हॉल है, जो भी गेस्ट आते हैं वो यहाँ पे बैठाया जाता है। और ये पुराना उनका रिकॉर्डर है जो लगभग सौ दो साल, सौ, सौ, सौ दो सौ साल पुराना है। और ये पुराने पुराने जो उस समय के भी गीत है, हालांकि ये चालू हालत में है, जब यहाँ पे महाराज बैठते हैं, उनके दोस्त बैठते हैं तो ये बजता भी है। और आप, आपको एक चीज़ दिखाएं कैमरे की नज़र से कि देखिए ऊपर का जो नज़ारा है इस रूम का, वो काफ़ी खूबसूरत है। और आज ऐसा एहसास हो रहा है कि हम भी उस ज़माने में पहुँचे हुए हैं, आ, उस महल में पहुँचे हुए हैं। ये पहली बार ATN LIVE यहाँ तक पहुँचा है और हम दिखाना चाहते हैं कि राजे महाराजाओं की जो शान शौकत होती थी वो क्या है। हम इसके बाद आपको ले चलेंगे एक और नई जगह पे और वहाँ पे दिखाएंगे कि ये देखिए, यहाँ वहाँ का नज़ारा हम आपको अपने कैमरे की नज़र से दिखाएंगे।
अब हम आपको दिखाएँगे कि ये भी एक मीटिंग हॉल है। ये हथुआ राज पैलेस का एक मीटिंग हॉल है। आ, जब ज़्यादा लोग आते हैं, वो मीटिंग हॉल भी था, ये भी है, ये बड़ा हॉल है। ज़्यादा लोग अगर आ गए तो यहाँ पे बैठ के बातचीत होती है। और इसको आप देखिए कि किस तरीके से सजाया गया है। आपको बता दें कि यहाँ जैसे इसके जो केयर टेकर हैं उनका ये कहना था कि ये सारे एंटिक हैं, बाहर से मंगवाया गया है। और ये ये
जो है कि ठंडी के दिन में यहाँ आग तापने के लिए उस जमाने में बनाया गया है कि, कि हीटर टाइप का। उस समय में तो हीटर नहीं था, तो इसके लिए यहाँ पर बनाया गया है कि इसमें आग रख करके लकड़ी रख दीजिए, इसका धुआँ धीरे धीरे ऊपर निकल जाएगा, यहाँ पर रूम, रूम रहेगा पूरा गर्म। तो उस जमाना का बना हुआ लमसम ये 200 साल पहले की है।
आप देखिए कि ये 200 साल पहले आ, ये उस समय हीटर नहीं था, उस समय शायद बिजली भी नहीं थी, और ये उस समय बनाया गया है। और ये आपको कहीं दिखाई नहीं देगा कि कहीं पाइप लगा हुआ है, लेकिन इस दीवार के अंदर ये धुआँ निकलने का पूरा पाइप लगा हुआ है। ये 200 साल पुरानी आ, जो तकनीक थी आप देख सकते हैं। और मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि पूरे दीवार पे, आप इस दीवार की खूबसूरती देखिए, ये पूरे दीवार पे राज परिवार का एक एक व्यक्ति आ, उनका उनके चित्र लगे हुए हैं। ये एक आप देख सकते हैं, ये पुराना डेकोरेट किया हुआ भाला, आ, ये उस समय यही हथियार हुआ करता था। आज भले ही 47, 56 रिवॉल्वर पिस्टल का जमाना है, लेकिन उस समय का हथियार यही हुआ करता था। और आ, ये देखिए, ये ये भी उस समय का सबसे पारंपरिक ये हथियार था। ये यहाँ इस महल की शोभा आज भी ये बढ़ा रहा है और इससे पता चलता है कि ये महल है। आ, अब हम आपको एक और आलीशान हिस्से में लेके चल रहे हैं। जी जी, इस हिस्से को आप देख सकते हैं कि ये राजमहल की सीढ़ी है उस जमाने की। इधर से इधर से, ये उस जमाने की सीढ़ी है। और अब लगभग 200 साल पहले जो डिजाइन किया हुआ है शायद आज नहीं हो पाए। आज हमारा विज्ञान बहुत तकनीक आगे बढ़ चुका है। और देखिए कि किस तरह से ये सारे इतने ऊंचे इसके दीवार हैं, पूरे डेकोरेट किया गया है, ऊपर तस्वीरें लगी हुई हैं, विशाल तस्वीरें हैं।
जी। और इस पूरे राजमहल की एक खासियत, अब यहाँ आ जाइए कि चूंकि जब पूरे राज, राज्य में काम करने के बाद थोड़ी सी थकावट होती है तो राजे महाराजे यहाँ भी बैठते थे। ये आपको पियानो है, ये पियानो यहाँ पे बैठ करके और पूरे संगीत का आनंद लिया जाता था। ये आ, उस समय का आज भी यहाँ पे मौजूद है। और उसके बाद एक हम आपको ले चलते हैं कि बिलियर्ड रूम, हथुआ राज का बिलियर्ड रूम है ये, जहां महाराजा जब अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ मौजूद होते हैं, उन्हें कुछ खेलने का मन होता है, तो ये बिलियर्ड रूम काफी विशाल अपनी भव्यता की कहानी कहते हुए पूरे साजो साम साजो सामान के साथ यहाँ और महाराज यहाँ मनोरंजन करते हैं बिलियर्ड खेलते हुए अपने दोस्तों के साथ। ये पहली बार ATN LIVE आपको दिखाना चाहता है और आ, अगर मौका मिला तो हम आपको और भी हथुआ पैलेस का और भी कई हिस्से हैं, बहुत बड़ा ये राज दरबार हुआ करता था उस जमाने का, वो हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पे देखिए कि ये एक एक सोफा एकदम आपको शायद कहीं देखने को नहीं मिला है। ये पूरे राज परिवार का फोटो लगा हुआ है। हर कमरे में राज परिवार की पूरी निशानी यहाँ मौजूद है। आपको ये यहाँ भी इस कमरे में भी मौजूद है। अगर आपको ठंड के समय में आग जलाने का वो साजो सामान यहाँ पे भी मौजूद है। और यहाँ आप देख सकते हैं एक तस्वीर यहाँ दिखाई दे रही है, पूर्व राष्ट्रपति एपीजे कलाम साहब का, उनके साथ ही राज परिवार भी मौजूद है। और ये एक बड़ी तैलचित्र भी यहाँ पे लगी हुई है। ये हमारा सौभाग्य है कि हम आज इस पैलेस में मौजूद हैं आ, और यहाँ इस तस्वीर के सामने हमें पता नहीं है कि कौन है, लेकिन अब यहाँ के जो केयर टेकर हैं वो बताएंगे कि ये कौन है, कौन से महाराज हैं।
इस तरह से हम आपको ले चलेंगे और आपको हथुआ राज के और भी कई हिस्से में आपको बताने का प्रयास करेंगे कि हथुआ राज, ये बिलियर्ड जो हम आपको दिखाया, ब्लेड की ये स्टिक रखी हुई है, ये ब्लेड की स्टिकें हैं, इसी से बिलियर्ड खेला जाता है। आ, बड़ा अच्छा गेम है और ये यहाँ पे इसके बॉल वगैरह रखे हुए हैं। जब महाराज को फुर्सत होती है तो यहाँ पे वो समय बिताते हैं इस बिलियर्ड के साथ। ये एक छोटा सा महल बनाया गया है, यहाँ पे इसी बिलियर्ड रूम में एक सजावट के तौर पे रखा गया है और सामने पूरा परिवार की फोटो लगी हुई है, चित्र है। आ, एक, एक तस्वीर हमें, हम देख रहे हैं, ये तस्वीर आपको शायद जो सिवान या गोपालगंज की जो लोग हैं, ये तस्वीर आपको थावे मंदिर में भी ये तस्वीर दिखाई देती है। अब हमें पता नहीं है कि ये कौन, कौन है, थावे मंदिर में ये तस्वीर लगी हुई है। अब इससे, इसके बारे में हम महाराज से उनसे चर्चा करेंगे कि ये कौन है और इसी तरह से हम आपको हथुआ पैलेस के और भी जो हिस्से हैं जहां हम आपको ले जा सकते हैं, जहां संभव हो सका वो हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। ये, ये अब हम पहुंच चुके हैं आपको हथुआ पैलेस के डाइनिंग हॉल में। हालांकि ये छोटा डाइनिंग हॉल है, आ, लेकिन आप देख सकते हैं कि कितने करीने से, बिल्कुल सलीके से सजाया गया है इसको। और यहाँ जब भी आ, महाराज यहाँ पे या फिर उनके जो मित्र वगैरह है, हालांकि ये छोटा डाइनिंग रूम है, जो बड़ा डाइनिंग हॉल है महाराज का वो अलग है। आ, इस पर हम बातचीत करेंगे, यहाँ के जो केयर टेकर हैं उनसे बातचीत करेंगे, वो बताएंगे कि ये क्या है।
ये छोटा कमरा, खाना कमरा है सर। यहाँ पर महाराज बहादुर महारानी से अपने पूरे परिवार के साथ रहते हैं तो यहाँ पर खाना खाते हैं।
अच्छा, इससे बड़ा भी कोई डाइनिंग हॉल है?
जी जी, इसके जी जी, उसके बाद जो गेस्ट वेस्ट आते हैं, बड़ा पार्टी होता है, उसके, उसके बाद भी एक कमरा है, खाना कमरा है, उसमें वो पार्टी शार्टी होता है।
चलिए, महाराज का परिवार जब कम लोग होते हैं तो महाराज हुए महारानी हुई तो यहाँ बैठ के, लेकिन अगर बड़ी पार्टी होती है, बड़े लोग आते हैं, ज़्यादा लोग आ जाते हैं, तो वो कमरा अलग है बड़ा, हम वहाँ भी ले चलने का प्रयास करेंगे आपको। जी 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 जी, हम वो ये सारी व्यवस्था हर रूम में है।
अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको दिखाया था कि महाराज का जो डाइनिंग हॉल जो छोटा था, लेकिन अब हम पहुँच चुके हैं महाराज के बड़े डाइनिंग हॉल में, जहाँ ये आप देख सकते हैं कि इसकी खूबसूरती देखने लायक है, चाहे वो और आपको एक सबसे इसकी विशेषता इस डाइनिंग हॉल की कि यहाँ पे एक बड़ा सा तैलचित्र लगा हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये महाराज महाराज का फोटो है, लेकिन इसके बारे में विस्तार से हमें बताएँगे। आ, ये बताइए कि आप यहाँ आ जाइए कि ये कौन है, किनकी तस्वीर लगी हुई है?
कृष्ण प्रताप शाही महाराजा हैं।
जी
जी इन्हीं के नाम से कृष्णा भवन बना हुआ है।
जी जी,
जी उन्हीं का पेंटिंग है उसी जमाना का।
ये अभी जो महाराज जो हैं उनके ये कौन है?
जी।
बड़ा लंबा ये है दादा बाबा
हाँ दादा पर दादा जी एक सौ दो।
102
जी जी।
कृष्ण प्रताप शाही जी। जैसे कि अभी हमने ये इतनी बड़ी तस्वीर है, आ, आप देख सकते हैं कि ये कृष्ण प्रताप शाही जी हैं, जो हथुआ राज के 102 महाराजा हैं, उनकी तस्वीर है। बहुत विशाल तस्वीर है। और एक, एक, एक वहां पे टैग लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कि महाराजा ऑफ हथुआ, ये महाराजा कृष्ण प्रताप शाही की तस्वीर है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही एंटिक, आ, ये बिल्कुल सही सलामत, हमें लगता है कि शायद ये भी सैकड़ों साल पुरानी है और आज भी सही सलामत है, बिल्कुल कहीं कोई इसमें बदलाव नहीं है। और ये डाइनिंग हॉल का नज़ारा है। ये सामने पूरे महाराज के परिवार के लोगों की तस्वीर है।
दशहरा का टाइम है।
दशहरा में यहाँ हथुआ स्टेट में, हथुआ स्टेट में दशहरा में एक चक्कर,
जी। हाँ हथुआ राज सीरियल बाय सीरियल सब दशहरा।
जी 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 जी, दशहरा का चक्कर निकलता था, पूजा होती थी, पूरा परिवार उसमें विजयदशमी के दिन शामिल होता था। और आ, इनको कई कई स्टेट से भी राजे महाराजे आते थे और इन ये इस दिन का इंतजार हथुआ स्टेट के एक एक प्रजा को, एक एक व्यक्ति को होता था, जब पूरा राज परिवार एक साथ इस दृश्य को देखने के लिए मौजूद होता था। आज भी ये परंपरा है। अभी महाराज से हमारी बातचीत हो रही थी, आज भी ये परंपरा है। वो दशहरा के दिन, विजयदशमी के दिन, जब असत्य पे सत्य की विजय हुई थी और उस समय देवी का दसवें मतलब पूजा होता है विजयदशमी का, ये उस दिन ये होता है। और हम आपको और ले चलेंगे महल के कुछ बाहरी हिस्सों में, वहाँ आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। इसके बाद आप निकलते हैं तो यहाँ का नज़ारा आपको हम दिखाने का प्रयास करेंगे कि ये कैसा है। ये डाइनिंग रूम हो गया और यहाँ से आप आ जाएंगे, ये एक बैठक, हाँ कॉन्फ्रेंस हॉल है। ये महाराज का ये कॉन्फ्रेंस हॉल है जो अपनी भव्यता की कहानी हमें बताने की शायद जरूरत नहीं पड़ेगी। ये अपनी भव्यता की कहानी स्वयं बता रहा है। यहाँ पे बैठ करके कोई मीटिंग, कोई बातचीत, चाहे वो हथुआ स्टेट की बात हो आ, या फिर और कहीं की बात हो, यहाँ पे बैठ के होती है। आ, इसकी भव्यता एक बार हम फिर अपने कैमरे की नज़र से दिखाना चाहेंगे कि काफ़ी खूबसूरत है। आ, समय का थोड़ा अभाव है। आ, ये ये जो बाकी के हिस्से हैं वो हम आपको फिर से दिखाने का प्रयास करेंगे, लेकिन थोड़ा समय के अभाव के कारण हम आपको बाद में दिखाएंगे।
यहाँ के अर्जुन जी एक ही
ली नहीं फोटो ली। हम आवतनी कि नहीं आवत?
हो गए।
मैडम का बाइट करवा देते हैं खाली दशहरा पे।
ये बेगम तो पहले आप परिचय बढ़िया से सबका दीजिए।
जी।
अरे हम लोग से आ गए बापू।
<laughs> आ, ये सौभाग्य है कि आज सप्तमी के दिन जब माँ के पट खुल रहे हैं और हमें महारानी का दर्शन भी यहाँ पे हथुआ पैलेस में आने का सौभाग्य मिला। पहली बार ATN LIVE यहाँ तक पहुँचा है। हम महारानी से बातचीत करेंगे कि महारानी आज माँ का पट भी खुला हुआ है और संजोग से आपका दर्शन भी हुआ। आ, क्या कहना चाहेंगी इस पावन अवसर पे आज दशहरा का शुरुआत हुआ है, क्या कहेंगे आप?
सब खुशहाल रह के सुखी रहे यहाँ के जनता, यही तो चाहेंगे हम अपने जनता के लिए।
सब खुशहाल रहें, सब सुखी रहें, शायद इसके बाद कुछ बचता नहीं है। ये दो शब्द महारानी का कि जो उन्होंने कहा कि सब खुशहाल रहें, सब सुखी रहें, इसके बाद कहीं कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। ये सौभाग्य है हमें कि आज इस महल में आकर के महाराज और महारानी का दर्शन प्राप्त हुआ। और यहाँ से ये दोनों महाराजा और महारानी दोनों यहाँ से पूजा अर्चना के लिए भगवती का यहाँ से निकलेंगे। आ, हमारी कोशिश होगी कि हम आ, इनके साथ वो सारे पल आपको दिखाने का प्रयास।